श्री राधे राधे दोस्तों, जय श्री कृष्ण। कैसे हो आप सब लोग? तो I hope कि अच्छे होंगे। और आप लोगों को सबसे पहले Makar Sankranti की बहुत बहुत शुभकामनाएं। भगवान सूर्य आप लोगों के जीवन में ढेर सारी खुशियां लाएं, आप लोगों के आंगन में बहुत सारे सुख लाएं।
तो यहाँ पर सबसे पहले उठ कर के हमने गर्म पानी पिया और उसके बाद हम पी रहे हैं चाय। मतलब चाय बना रही हूँ मैं अभी, बिना चाय पिए मेरे से कुछ भी काम नहीं होता है, वो भी सुबह सुबह। तो यहाँ पर ना उड़द मैंने रख लिए हैं खिचड़ी के लिए। पहले इनको हम गलाएंगे और फिर मैं खुली खिचड़ी बनाऊंगी। कैसे बनाती हूँ आप लोगों के साथ share करूँगी। तो थोड़ा सा इसमें मैं नमक डाल देती हूँ बॉयल होने के लिए, क्योंकि चावल से ज़्यादा हार्ड ये जो उड़द हैं वो होते हैं, तो ये गलते नहीं है। अगर मैं चावल भी साथ में रख दूंगी तो हल्दी और नमक डाल देती हूँ मैं इसमें, और इसमें दो से तीन सीटी में मरवा दूंगी और फिर चावल के जैसे ये गल जाएंगे। और तब तक हम चाय पी लेते हैं। और अभी मैं दूध डाल देती हूँ चाय में, तो खिचड़ी बाद में रखूँगी, पहले झाड़ू पोछा नाश्ता और नहाना धोना करेंगे। तो ये देखिए गाइज़, यहाँ पर हमारे उड़द भी गल के तैयार हो चुके हैं और अब इनको मैं बनाऊंगी चावल के साथ खुली खिचड़ी। हम कैसे बनाते हैं आज के दिन, क्योंकि Makar Sankranti के दिन हमारे यहाँ पर तवा नहीं रखा जाता है, तो इसलिए आज हम खिचड़ी बनाते हैं और भगवान जी को भी चढ़ाते हैं पहले, और पकौड़ी बनाते हैं और जो मीठी वो होती है ना, तो वो बनाते हैं। तो ये देखिए चावल मैं धो लेती हूँ और यहाँ पर दाल भी अच्छे से गल के रेडी हो चुकी है, तो चावल भी मैं अच्छे से धो लूँगी। तो मैंने यहाँ पर खिचड़ी में डालने के लिए लहसुन और अदरक ले लिया है और काली मिर्च और लौंग भी मैं कूट लूँगी, क्योंकि उड़द की खिचड़ी है तो ठंडा करेगा। और यहाँ पर ना मैं पहले इसमें कूटने वाली थी, उसके बाद मैंने यहाँ पर सिलबट्टा निकाल लिया। मैंने सोचा कि मुझे थोड़ा सा जीरा भी पीसना है, धनिया भी पीसना है, तो क्यों ना मैं सारे मसाले इसी सिलबट्टे में पीस लूँ। और सिलबट्टे का पीसा हुआ तो बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं सारे मसाले इस तरीके से पीस लूँ। और ये देखिए थोड़ा सा मैंने जो धनिया के दाने होते हैं वो भी डाल लिए हैं और जीरा भी ऐड कर दिया है इसमें। और इनको पहले पीस लूँगी और थोड़ा-थोड़ा करके मसाले ऐड करती जाऊँगी। थोड़ा सा पीसने के बाद मैंने इसमें मिर्च भी ऐड कर दिए हैं। मैंने सोचा कि क्यों ना मैं सारे मसाले इसी में पीस लेती हूँ जो प्रेशर कुकर में डालने हैं। तो यहाँ पर हल्दी भी मैं डाल देती हूँ। और जो सिलबट्टे में मसाले हम पीसते हैं ना, उनका स्वाद ही कुछ अलग और होता है। तो ये देखिए सब्जी मसाला भी मैंने इसमें डाल दिया है और नमक मिर्च और काली मिर्च और लौंग वगैरह सब, लहसुन है ना, सारा कुछ करके। और ये देखिए बारीक से पीस दिया है, तो ऐसे पीसने में बड़ा मज़ा आता है। और सब उसमें ना खिचड़ी में भी बहुत अच्छा स्वाद आया था। तो ये देखिए अब मैं इसको एक कटोरी में निकाल देती हूँ। और अभी डाल देंगे प्रेशर कुकर में। तो ये देखिए चावल भी भीग चुके हैं और मैंने जो मेरे हाथ थे ना मसालों के, तो वो मैंने चावल में ही डाल दिए। तो ये देखिए बस इस तरीके से मैं सारे मसाले डाल दूँगी। ऐसी खुली खिचड़ी बनाते हैं हम, बहुत अच्छा लगता है। और सारी चीज़ें मैंने गरम डाली है, इसलिए उड़द का कोई ज़्यादा असर नहीं होगा, एकदम टेस्टी बनेगी खिचड़ी। अब इसमें पानी मैं ऐड करती जाऊंगी, मुझे जितना पानी चाहिए होगा। तो आ, खुली खिचड़ी जब बनाते हैं ना तो पानी ज़्यादा ही लगता है, क्योंकि उसको खोलने में ज़्यादा टाइम लगेगा, तो पानी उतना कम होता जाएगा, तो पानी थोड़ा सा इसमें ज़्यादा ऐड करना पड़ेगा। तो बस सारा कुछ रेडी हो चुका है और आप जला लेते हैं गैस और गैस पे रख देते हैं खिचड़ी पकने के लिए। तब तक मैं और ढेर सारा काम कर लूँगी। कपड़ों की तई करनी है, बेडशीट की तई करनी है, सारा इधर उधर घर बिखरा पड़ा है, झाड़ू पोछा नहाना धोना सब हो चुका है। जब भी मैं उड़द और मोटी दाल की खिचड़ी बनाती हूँ ना तो इसी तरीके से बनाती हूँ, खुले में बहुत टेस्टी बनती है। पहले दाल को गला देते हैं और फिर चावल तो लगभग गल ही जाते हैं बनते बनते। तो ये देखिए, और जब ये खिचड़ी बनने को आएगी ना तो इसमें ढेर सारा घी मैं डालूँगी, दो से तीन चम्मच बड़े, और वो भी देसी गाय का। और ये देखिए अच्छे से आ, मतलब अच्छे से तो नहीं, लेकिन टाइम लगेगा अभी, तो बाद में घी डालेंगे इसमें खूब। और जो खिचड़ी ना प्रेशर कुकर में ना ढक्कन लगा के बनती है उसमें टेस्ट नहीं आता है, इस तरीके से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अच्छे से मसाले पीस लो सिलबट्टे में और फिर इसको अच्छे से बनने दो, खूब थोड़ा सा घोट भी लो।
तो मैं नहा चुकी हूँ, बाल अभी बहुत गीले हैं और बाबू भी नहा चुकी है। तो आज है मकर संक्रांति। मकर संक्रांति की आप लोगों को बहुत बहुत बधाई एक बार फिर से और शुभकामनाएं। और हम तीनों नहा चुके हैं, दोनों बच्चे और मैं और ध्यानी जी कर रहे थे काम, तो वो अभी नहाने गए हैं, उनके लिए पानी गर्म मैंने कर दिया है और बाथरूम में भी रख दिया था, वो तब जाकर नहा रहे हैं। हमारे यहाँ पे ना मकर्सक्रांति का त्योहार बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। हमारे गांव में श्री बद्रीनाथ जी का मंदिर भी है, जो कि बद्री नारायण, जो कि लक्ष्मी नारायण का स्वरूप माने जाते हैं। तो हमारे यहाँ पे ना मेला भी लगता है मेरे ससुराल में और बहुत मान्यता है हमारे गांव का जो तीर्थ है वहाँ की। बचपन में जब ये छोटे थे ना इसके पापा, तो कहते हैं कि बहुत ज़्यादा भीड़ होती थी वहाँ पर और दूर दूर से लोग नहाने के लिए भी आते थे, स्नान करने आते थे, बहुत मान्यता है। तो हमारे गांव की जो कहानी है वो तो यही बताएंगे कि पूरी कहानी क्या है। लेकिन वहाँ पे ना जो आदि गुरु शंकराचार्य जी थे ना, तो उन्होंने वहाँ पर तपस्या की थी, दो तीन दिन रुके थे। और जो हमारा गांव है मैं आप लोगों को जाके दिखाऊंगी। जो हमारा गांव है ना वो पहले इधर खेतों की तरफ था और वहाँ से गांव बाद में शिफ्ट हुआ इधर को, तो मैं दिखाऊंगी और अपने मंदिर के दर्शन भी करवाऊंगी मैं। जब हम अपने गांव जाएंगे तो आप लोगों को बद्री नारायण जी के दर्शन जरूर कराएंगे। हमारे घर के सामने मंदिर है हमारे गांव का, हमारे ग्राम देवता का, तो अच्छा लगता है बहुत। हमें एक special फील हो रहा है आज, हर साल ही हमें special फील होता है और special इस दिन आ, हम मतलब खूब मस्ती करते हैं और बड़ी श्रद्धा आती है दिल दिमाग में।
पिछले साल हम गए थे मेला देखने तो
जब भी चढ़ाते हैं हमारे यहाँ पे ना बद्रीनारायण जी को भेली चढ़ती है और हम लोग भेली चढ़ाते हैं।
हाँ।
जब भी आते हैं इधर को मतलब दिल्ली तो ज़रूर भेली चढ़ाते हैं। एक अलग सा ही फील होता है आज के दिन हमें।
हम जाएँगे कान छिदवाने।
और अभी हम जा रहे हैं बाबू के कान छिदवाने के लिए। बहुत शुभ दिन है आज, मकर संक्रांति है। तो जैसे परसों आपने देखा होगा मैं ले आई इसके लिए गोल्ड के, तो वो तो नहीं पहन पाएगी शायद, जो इसके नाना जी ने बनाए थे ना वही पहनेगी। आज के दिन ना भगवान सूर्य नारायण मकर राशि से वृश्चिक राशि में प्रवेश करते हैं और जो कि वृश्चिक राशि मेरी भी है। सारी राशियों पे सूर्य नारायण अपनी कृपा बनाए रखें और सबको सुख शांति और समृद्धि से भरा हमारा जीवन हो, बस यही ईश्वर से प्रार्थना है मेरी। तो यहाँ पर ना कान्हा की आज क्लास है, कान्हा की कोई छुट्टी नहीं है, बाबू की तो छुट्टी है ना बाबू?
हाँ मेरी तो छुट्टी हो जाती है। मेरी दो दिन छुट्टी है, दीदी की भी दो दिन छुट्टी है।
अच्छा, तो लोहरी की लोहरी की छुट्टी हो गया है ना?
नहीं नहीं, कल नहीं थी छुट्टी।
हाँ, कान्हा क्लास ले रहा है, कान्हा का मूड सैड है आज।
हमारी सैटरडे को नहीं होती, उनकी सैटरडे संडे दोनों दिन होती है। उनकी आज छुट्टी नहीं है, मेरी आज है तो हो गए ना दो दिन संडे।
हाँ, तो अभी मैं धूप जला लेती हूँ, पूजा कर लेती हूँ।
अभी सब यहाँ पे पूजा करने लगे हैं और कान्हा भी आ गया है। कान्हा की क्लास फिनिश हो चुकी है, तो सबके सब हम यहाँ पर बैठ चुके हैं और पूजा कर लेते हैं, फिर खाना खाएंगे। तो गाइज़ ये देखिए ऐसे खाना खाएंगे हम आज और बहुत टेस्टी बनी है खिचड़ी, बहुत अच्छी बनी है। और इसमें ऊपर से डालेंगे घी और गर्मा गर्म खिचड़ी खाएंगे। आप लोग भी आ जाइए, खाइए आप लोग भी हमारे साथ।
मैंने अमेज़न से मंगाया था अपने लिए सेल्फी स्टिक, तो आ चुका है। सेल्फी स्टिक होगा ना?
हम्म हम्म
ठीक है, हाँ ठीक है, ठीक।
ये है।
जाना माना ब्रांड है ये। सेल्फी स्टिक हो, ट्राईपॉड हो, तो इसके ट्राईपॉड, इसके सेल्फी स्टिक तो बहुत अच्छे माने जाते हैं। अभी हम चले गए हैं बाबू के कान छिदाने के लिए और फटाफट से मुझे उसके कान छिदाने हैं। आज अगर लापरवाही कर दूंगी तो फिर आ, और दिन नहीं छिदा सकती हूँ। आज शुभ दिन है तो हम पहुँच चुके हैं मार्केट के अंदर और यहाँ पर मैं पूजा का सामान ले रही हूँ।
तो गाइज अभी भैया गए हैं लंच करने के लिए, तो तब तक मैंने पूजा का सामान ले लिया है और अभी भैया आ जाएंगे तो फिर बाबू के कान छिदा देंगे। गाइस बाबू के कान छिद गए हैं।
हम पास वाले मार्केट में चले गए हैं अपनी सोसाइटी के, और वहाँ पर मार्केट में ना धूल धक्कड़ होता है, तो वहाँ पर जलेबियाँ खुले में बनती है, तो हमने सोचा कि यहाँ से लें हम। तो जलेबी तो नहीं मिली, बनने में अभी देर लगती, लेकिन हमने ले ली है रसमलाई। और बाबू के कान पे लगाने की क्रीम लेनी है, तो यहाँ पर केमिस्ट से मैं आ, उसके कान की आ, क्रीम ले लेती हूँ और जल्दी ठीक हो जाएंगे फिर। तो चलिए गाइस चलते हैं घर।
हाय गाइस, तो हम पहुंच चुके हैं घर में और बाबू के कान भी छिद गए हैं। और अब मैं दिखाती हूँ आप लोगों को। एक तो मैं आरती की किताब लाई हूँ, ये चालीस रुपये की, और इसमें सारी आरतियाँ हैं। और एक कॉटन ख़त्म हो गया था, कॉटन चाहिए होता है घर में, है ना, कुछ भी काम आ सकता है। और ये दो जो दिए की बत्तियाँ हैं ना, तो ये इस तरीके की है, ये देखिए। और ये बीस रुपए की एक है। और एक मौली का धागा, थोड़ा सा रह गया था मौली का धागा, तो बस ये पूजा का सामान लेना था मुझे, छोटा छोटा। अब मैं रख देती हूँ इनको पूजा में, यहाँ पे यहाँ पे रहेंगे। और अभी जो बाबू के लिए परसों लिए थे ना, तो वो उन्होंने नहीं लगाए, उन्होंने परसों भी बोल दिया था कि हम इनको नहीं लगाएंगे डायरेक्ट, तो उसके लिए उन्होंने दिया है ये क्रीम, ये क्रीम लाई हूँ मैं अगर इसके कान पे कुछ होता है तो।
क्रीम दी है खरीद के,
जब हमारे बचपन में कान छिदते थे ना, तो हमारे यहाँ पर गुड़ बांटा जाता था।
ये, ये, ये।
लेकिन यहाँ पर बच्चों को खानी थी जलेबी, मम्मी जलेबी लो। तो वैसे भी मकर्सक्रांति के दिन ना जलेबी खाई जाती है, है ना, जलेबी भी खाते हैं लोग। तो मैं लाई हूँ इनके लिए रसमलाई, और बच्चों के लिए रसमलाई बहुत अच्छी होती है। सारी मिठाइयों से ना रसमलाई अच्छी होती है, क्योंकि ये दूध की बनती है और पता नहीं क्या क्या है ना, मैदे का इस्तेमाल नहीं होता है, तो ये अच्छी होती है। छेना बनता है ना जिससे, उससे ही बनता है ये। तो चलिए गाइज़ आप लोग भी खा लीजिए, और ये मैं हम एक एक खा लेते हैं। और चलिए बस ये थी आज की video, और आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना video को, और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब तो ज़रूर करके जाना। एक बार फिर से आप लोगों को मकर्सक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो मैं इस video का एंड कर देती हूँ, मिलती हूँ आप लोगों को कल एक और अच्छी नई video के साथ। तब तक।